हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। Apple ने रिलीज़ कर दिया फाइनली iOS 13.6 का स्टेबल वर्जन। इसका मतलब ये है कि iOS 13.5.1 पे जो भी आईफोन्स चला रहे हैं अपने, उनके बहुत सारे प्रॉब्लम्स जो है इस अपडेट में सॉल्व होने वाले। इसी के साथ दोस्तों, इसके बारे में तो बताऊंगा ही, इसी के साथ watchOS 6.2.8 भी Apple ने आज रिलीज़ किया, तो इसके बारे में भी आपको जो है इन्फॉर्मेशन में देने वाला हूँ। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं iOS 13.6 के बारे में। तो अपडेट यहाँ पे जो आया है, अगर आप iOS 13.5.1 पे हो तो 300 से लेके साढ़े तीन सौ एम बी का अपडेट है। यहाँ पे iPhone SE 2020 है, आपके आईफोन पे डिपेंड करता है, और पुराने जितने भी iOS version पे आप होंगे, जितने पुराने वर्जन पे होंगे उतना बड़ा अपडेट आपको देखने मिल सकता है। दो जी बी का, तीन जी बी का अपडेट भी आपको देखने मिल सकता है अगर आपका आईफोन iOS 13.5.1 पे अपडेटेड नहीं है तो। अपडेट से पहले जो बिल्ड नंबर यहाँ पे था वो था सेवनटीन एफ एटी, और यहाँ पे अपडेट से पहले मेरे आईफोन SE के अंदर जो अवेलेबल फ्री स्पेस था वो था 24.95 जीबी का। यहाँ पे मोडेम फर्मवेयर जो था अपडेट से पहले वो था 1.06.00। अपडेट के बाद यहाँ पे आपको देखने मिल रहा है 13.6 और नया बिल्ड नंबर जो कि है सेवनटीन जी सिक्सटी एट। अपडेट के बाद अगर आप अवेलेबल फ्री स्पेस देखेंगे तो 25.06 जीबी का अवेलेबल फ्री स्पेस हो गया, यानी कि स्लाइटली अवेलेबल फ्री स्पेस जो है वो बड़ा है, आपके फ़ोन में घटा हुआ भी हो सकता है, लेकिन माइनर चेंज होगा, ज़्यादा बड़ा कोई सिग्निफिकेंट यहाँ पे अपडेट के बाद अवेलेबल फ्री स्पेस में आपको फ़र्क देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन यहाँ पे अगर आप मोडेम फर्मवेयर देखेंगे तो मोडेम फर्मवेयर में यहाँ पे कोई भी चेंज नहीं है, 1.06.00 ही मोडेम फर्मवेयर यहाँ पे आपको देखने मिलेगा। iOS 13.6 के अंदर जो सबसे बड़ा चेंज आया है वो एक बड़ा चेंज तो है, लेकिन आप उसको यूज़ नहीं कर पाएंगे क्योंकि उसके लिए आपको लगेगी 2020 के एंड में या 2021 में आने वाली नई नवेली BMW car. वो अगर आप लेंगे तो Apple कार की का इस्तेमाल आप इसमें कर सकते हैं डायरेक्टली आपके आईफोन के साथ। जो भी iOS 13.6 पे है आप अपनी नई BMW car को अनलॉक कर सकते हैं और उसकी जो कार की है आपके आईफोन के आई मैसेज के ज़रिए से दूसरों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। iOS 13.6 के अंदर हेल्थ एप्लीकेशन के अंदर, साइकिल ट्रैकिंग के अंदर और दूसरे चीज़ों के अंदर भी काफ़ी सारी नई चीज़ें ऐड हुई है। आप चेक करेंगे आपके आईफोन में तो आपको मिल जाएगा। और सिमिलरली यहाँ पे काफ़ी सारे नए सिम्टम्स भी Apple ने ऐड किया है, वो भी जाके आप iOS 13.6 डाउनलोड करने के बाद चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप सिम्टम्स के अंदर जाके जो भी आपको लॉगिंग वगैरह करना है, आपका डेटा वो लॉग करके आपका हेल्थ डेटा जो है अच्छे तरीके से मेंटेन कर पाएंगे। यहाँ पे और एडिशनल कैटेगरीज Apple ने ऐड किया है। कुछ कैटेगरीज इसमें से बता देता हूँ, जैसे यहाँ पे फीवर का ऑप्शन आपको देखने मिलता है। सिमिलरली यहाँ पे आपको देखने मिल रहा है सोर थ्रोट वाला ऑप्शन, और यहाँ पे ऊपर अगर आप देखेंगे तो आपको कॉफिंग वाला ऑप्शन भी यहाँ पे देखने मिलता है। अगला जो चेंज यहाँ पे आया है दोस्तों, उसके लिए आपको जाना पड़ेगा सेटिंग्स के अंदर। सेटिंग्स में आप जाएंगे सॉफ्टवेयर अपडेट के अंदर, तो सॉफ्टवेयर अपडेट में यहाँ पे आपको कस्टमाइज करने का ऑप्शन देखने मिलता है, जहाँ पे आप डाउनलोड iOS अपडेट ओनली पे रख सकते हो। इसको अगर आप ऑफ करेंगे तो कोई भी अपडेट डाउनलोड नहीं होगा, इसको ऑन करेंगे तो अपडेट सिर्फ आपके आईफोन में डाउनलोड हो जाएंगे, और इंस्टॉल iOS अपडेट पे रखेंगे तो iOS update जो है आपके आईफोन में इंस्टॉल भी हो जाएंगे। तो यहाँ पे इसमें जो है और ज़्यादा कस्टमाइजेशन वाले ऑप्शंस Apple ने दिया है। अगला जो चेंज यहाँ पे आया है दोस्तों, उसके अंदर कोई भी एप्लीकेशन जब आप उसको iCloud के साथ रिस्टोर करते हो या सिंक करते हो तो उसमें वो एप्लीकेशन जो है अनरिस्पॉन्सिव हो जाते थे, अटक जाते थे, फ्रीज हो जाते थे। तो ये वाला इशू जो है यहाँ पे Apple ने सॉल्व किया है। अगला जो अपडेट यहाँ पे आया है दोस्तों, वो चीज़ एक बग फिक्स है, जहाँ पे वाईफाई कॉलिंग का अगर आप इस्तेमाल करते हो अपने आईफोन के ऊपर तो वाईफाई कॉलिंग को इस्तेमाल करने के टाइम पे आपका जो ऑडियो है वो रुक जाता था, बंद हो जाता था, अनरिस्पॉन्सिव हो जाता था। तो वो इशू जो है Apple ने यहाँ पे सॉल्व कर दिया। तो वाईफाई कॉलिंग अगर आप अभी इस्तेमाल करेंगे तो आपको एक बेटर एक्सपीरियंस देखने मिलेगा। अगली चीज़ भी नेटवर्क इशू से रिलेटेड ही है, जहां पे ई सिम के अंदर अगर आप डेटा रोमिंग का इस्तेमाल करते हो तो इससे रिलेटेड अगर कोई इशू आ रहा था, ये अनरिस्पॉन्सिव होता था, ठीक से काम नहीं करता था, तो ये वाला प्रॉब्लम भी Apple ने यहाँ पे बग फिक्स के जरिए से फिक्स कर दिया है। गाइस, अगर आप पुराना आईफोन एसई या सिक्स एस इस्तेमाल करते हो तो यहाँ पे भी कुछ डिवाइसेस के अंदर ये प्रॉब्लम आ रहा था कि वाईफाई कॉलिंग के लिए ये अपने आप को रजिस्टर नहीं कर पा रहे थे, तो वो इशू भी यहाँ पे Apple ने सॉल्व किया है। मैं फिर से बता देता हूँ, ये आईफोन एसई जो ओल्ड मॉडल है उसके लिए आया है ये वाला फिक्स, और iPhone 6s के लिए आया है। एक और इशू यहाँ पे फिक्स किया है Apple ने, अगर आप अपने आईफोन के साथ या आईपैड के साथ, क्योंकि iPad OS भी आ गया है, तो आईफोन या आईपैड के साथ अगर एक्सटर्नल कीबोर्ड का इस्तेमाल करते हो और एक्सटर्नल कीबोर्ड यूज़ करते करते कभी-कभी क्या होता था, किसी किसी एप्लीकेशन में कीबोर्ड कनेक्टेड है फिर भी यहाँ पे ऑन स्क्रीन जो कीबोर्ड है वर्चुअल वाला ये आ जाता था, ओपन हो जाता था, तो ये इशू भी Apple ने सॉल्व कर दिया है। अगर आप अपने आईफोन में असिस्टिव टच का इस्तेमाल करते हो और उस टाइम पे कंट्रोल सेंटर को अगर आप ओपन करते हो तो कोई इशू अगर आपको आ रहा था तो वो भी छोटा सा जो बग है Apple ने यहाँ पे सॉल्व कर दिया है। तो ये है बेसिकली दोस्तों iOS 13.6, जिसको आप बिंदास जाके इंस्टॉल कर सकते हो, क्योंकि इसका जो बेटा वर्जन है, जो GM version है, ऑलरेडी आ चुका है। उसको मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ और काफ़ी अच्छे तरीके से वो मेरे आईफोन पे काम कर रहा है। तो बिंदास जाके कर लीजिए, आपको कोई भी इशू जो है नहीं आना चाहिए। इनफैक्ट iOS 13.5.1 के जो इशू है वो यहाँ पे सॉल्व कर दिया Apple ने। जैसे मैंने बताया था दोस्तों, Apple Watch के लिए जो है watchOS नया वाला भी आ गया है। तो iOS 14 पे क्यों ना हो आपका आईफोन, आप ये वाला watchOS का स्टेबल वर्जन अपने Apple Watch के ऊपर इंस्टॉल कर सकते हो। यहाँ पे ये वाला आईफोन जो है मेरा वॉच के साथ पेड है, जो कि iOS 14 पे है, लेकिन watchOS 6 का अपडेट यहाँ पे आया है इसके अंदर। तो यहाँ पे भी डिजिटल कार की वही BMW वाली बात यहाँ पे भी आ गई है, तो वॉच के साथ भी आप इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन सीरीज 5 की वॉच होना चाहिए, सीरीज 4 पे नहीं चलेगा। ECG application series 4 की अगर वॉच है तो बहरीन, ब्राजील और साउथ अफ्रीका, इन तीन कंट्रीज के अंदर भी इसके लिए अपडेट दिया गया है। सिमिलरली इन तीन कंट्रीज के अंदर इरेगुलर हार्ट रिदम नोटिफिकेशन का भी ऑप्शन दिया है। बाकी सारे सिक्योरिटी बग फिक्सेस जो है वो भी Apple Watch के लिए आ गए हैं। तो ये था दोस्तों iOS 13.6 और watchOS 6.2.8। इसी के साथ iPadOS भी आ चुका है, उसको भी आप इंस्टॉल कर सकते हो अपने iPad में, बिंदास इंस्टॉल कर लीजिए, कोई इशू जो है आपको नहीं आना चाहिए। इनफैक्ट जो छोटे मोटे इशूज थे उसको यहाँ पे Apple ने सॉल्व करके इस OS को और स्टेबल बनाने की कोशिश किया है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.